हेलो फ्रेंड्स, मैं Keshav Kumar Dev nursing academy के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Apgar Score के बारे में। Apgar Score होता क्या है और इसे किसने दिया था, कब दिया था, इत्यादि इत्यादि। तो Apgar Score को डॉक्टर वर्जीनिया अपगार ने दिया था उन्नीस सौ बावन में। Apgar Score की मदद से हम लोग बच्चों का परीक्षण करते हैं, नवजात शिशु का, जिससे कि उसका श्वास लेने की में समस्या है कि नहीं, उसका रंग कैसा है, दिल की धड़कन चल रही है कि नहीं, इत्यादि इत्यादि पता करते हैं। अपगार में ए फॉर अपीयरेंस होता है, यानी उसके स्किन का कलर। पी फॉर पल्स होता है, यानी उसका heart rate. G for grimace होता है, यानी बच्चा कैसा रिफ्लेक्स शो कर रहा है। ए फॉर एक्टिविटी होता है, यानी बच्चे का मसल टोन कैसा है। आर फॉर रिस्पायरेशन होता है। रिस्पायरेशन में हम लोग रिस्पायरेशन काउंट नहीं करते हैं, उसका एफर्ट को चेक करते हैं, यानी बच्चा कैपेबल है रिस्पायरेशन में कि नहीं है। और नोट करने वाली बात यह है कि बीपी को और रिस्पायरेटरी रेट को हम लोग Apgar Score के अंदर नहीं रखते हैं। अब हम लोग जानेंगे कि Apgar Score का टाइमिंग क्या है, यानी बच्चा जब जन्म लेता है तो उसके कितने कितने देर बाद हम लोग Apgar Score ले सकते हैं। तो बच्चे के जन्म के एक मिनट बाद ले सकते हैं, पाँच मिनट बाद ले सकते हैं और ज़रूरत हो तो पंद्रह मिनट बाद भी हम Apgar Score ले सकते हैं। अब हम लोग जानेंगे Apgar Score में हम लोग स्कोर कितना देते हैं नवजात बच्चे को। तो Apgar Score में हम लोग नवजात बच्चे को जीरो से लेकर दस के बीच में स्कोर देते हैं। अगर वह स्कोर सात से दस के बीच में आता है तो चिंता की कोई बात नहीं है, बच्चा बिल्कुल ठीक है। अगर चार से छः के बीच में आता है तो बच्चे में थोड़ा सा दिक्कत है और ये थोड़ी चिंता की बात है। अगर जीरो से तीन के बीच में आता है तो बच्चा सर्वाइव करने के कंडीशन में नहीं है और बच्चे में ज़्यादा दिक्कत है। अब हम लोग जानेंगे कि स्कोर किस बेसिस पर देते हैं और कितना देते हैं। जैसे बच्चे का स्किन का कलर अगर ब्लू हो या पेल हो तो हम लोग जीरो स्कोर देते हैं। अगर बच्चे का बॉडी पिंक हो और हाथ पैर ब्लू हो यानी एक्सट्रीमिटीज ब्लू हो तो हम लोग वन स्कोर देते हैं। और अगर बच्चा कम्प्लीटली पिंक हो तो हम लोग स्कोर टू देते हैं। अगला है हार्ट रेट। हार्ट रेट अगर बिल्कुल एब्सेंट हो यानी पल्स हो ही नहीं तो हम लोग जीरो स्कोर देते हैं। अगर हार्ट रेट तो हो लेकिन सौ से कम हो तो हम लोग स्कोर वन देते हैं। अगर हार्ट रेट सौ से ज़्यादा हो तो हम लोग स्कोर टू देते हैं। अगला है रिफ्लेक्स रिस्पॉन्स, यानी बच्चा को जब हम लोग पिंच करेंगे तो वह किस तरह का रिस्पॉन्स शो करता है।
अगर कोई रिस्पॉन्स शो नहीं करता है चूटी काटने पे तो स्कोर जीरो देंगे। अगर थोड़ा बहुत रिफ्लेक्स शो करता है यानी हाथ पैर हिलाता है तो स्कोर वन देंगे, और अगर बिल्कुल रोने लगता है तो स्कोर टू देंगे। अगला है मसल टोन। मसल टोन कैसा है बच्चे का? अगर थोड़ा सा बच्चे को छूने पर वो बिल्कुल हाथ पैर नहीं हिलाता है, बिल्कुल अस्थिर रहता है तो स्कोर जीरो देंगे। अगर हाथ पैर हिलाता है बच्चे को टच करने पे तो स्कोर वन देंगे। अगर बच्चे को टच करने पे बॉडी का मूवमेंट पूरा अच्छे तरीके से शो करता है, हाथ पैर हिलाता है, आँख हिलाता है, मुंह हिलाता है तो स्कोर टू देंगे। अगला है रिस्पायरेशन, यानी जन्म के समय अगर बच्चा रिस्पायरेट नहीं कर रहा यानी सांस नहीं ले रहा हो तो स्कोर जीरो देंगे। अगर सांस तो ले रहा हो बट इरेगुलर हो और स्लो हो तो स्कोर वन देंगे। और अगर अच्छे से सांस ले रहा हो और बच्चा रो रहा हो तो स्कोर टू देंगे। तो इस आधार पे हम लोग Apgar score को चेक करते हैं और जीरो से लेके बीच दस के बीच में स्कोर देते हैं। सात से दस आया तो बहुत अच्छा, चार से छः के बीच में आया तो थोड़ा चिंता की बात है, और जीरो से तीन के बीच में आया तो चिंता की बात है और बच्चा हो सकता है सर्वाइव भी ना करे। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे ही वीडियो आपको फ्यूचर में मिलती रहेगी। धन्यवाद।